JEE Main 2019 का रिजल्ट 29 अप्रैल 2019 को आया। इस बार ऐसा क्या हुआ कि 140 मार्क्स लाने वाले बच्चे की रैंक 120 मार्क्स लाने वाले बच्चे से पीछे चली गई? आइए जानते हैं इस वीडियो में। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा अप्रैल अटेम्प्ट का जो रिजल्ट है वो 29 अप्रैल 2019 को आया। इसी के साथ जो दो फेज में JEE Main का इस बार एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट फाइनली डिक्लेयर हो गया। इस बार जो रिजल्ट का जो कैलकुलेशन था वो दोनों जो टेस्ट थे जनवरी और अप्रैल, उसके अंदर बच्चों ने जो दोनों में से बेस्ट परफॉर्मेंस था उसको लेके बनाया गया है। तो इस रिजल्ट कैलकुलेशन के अंदर क्या problems हुई वो इस वीडियो में हम लोग कवर करना चाहते हैं। पहले हम बच्चों को ये बता देते हैं कि रिजल्ट आप कहां पे देख सकते हैं। Result JEE main dot nic dot in website पर आप देख सकते हैं, जहां पे application number, date of birth और कैप्चा डालकर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। और रिजल्ट काफी डिटेल्ड दिया है। तो ये जो डिटेल्ड रिजल्ट आया है इसके अंदर एक रैंक भी आई है, कैटेगरी रैंक भी आई है और ओवरऑल रैंक भी आई है, जिसको सीआरएल बोलते हैं, कॉमन रैंक लिस्ट। तो इसके ये रैंक कैलकुलेट कैसे हुई और ये परसेंटाइल्स क्या होते हैं, आइए जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि एनटीए ने जो एग्जाम है वो बहुत सारे सेशंस में कंडक्ट कराया। जनवरी में जहां पे 8 सेशंस हुए, वहीं पे अप्रैल के अंदर भी 8 सेशंस हुए। हर एक सेशन में कुछ बच्चे बैठे और एनटीए ने ये इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया कि सारे बच्चे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं। <clears throat> तो अब देखिए, एक पर्टिकुलर सेशन का हम एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए 1 लाख बच्चे उसके अंदर बैठे। एक पर्टिकुलर बच्चा है, उसकी physics में 99 परसेंटाइल आई, chemistry में 98 परसेंटाइल आई और मैथ्स में 97 परसेंटाइल आई। इसका क्या मतलब है? physics में 99 परसेंटाइल का मतलब है कि उस पर्टिकुलर सेशन में physics के अंदर 99% बच्चों के इस बच्चे के बराबर या इससे कम मार्क्स हैं। सिमिलरली chemistry के अंदर भी ऐसा ही है और सिमिलरली mathematics के अंदर भी ऐसा ही है। उसके बाद जो फाइनल टोटल स्कोर आता है आउट ऑफ 360, उसके अंदर भी परसेंटाइल कैलकुलेट की गई है। अब मान लीजिए इस बच्चे की जो ओवरऑल परसेंटाइल है वो 99 है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि 99% बच्चे उसके बराबर या उससे कम स्कोर लेके आए हैं। अगर मैं इसको नंबर में कन्वर्ट करूं तो हमने ये एग्जाम्पल लिया था कि 1 लाख बच्चे बैठे हैं, 1 लाख बच्चों का 1% 1000 होता है। 1000 मतलब जिस बच्चे की 99 परसेंटाइल है उस बच्चे की 1000 रैंक होगी, या फिर मैं ये कह सकता हूं कि 99,000 बच्चे उसके बराबर या उससे नीचे होंगे। तो इस तरह से परसेंटाइल कैलकुलेट की जाती है। अब दोनों अटेम्प्ट के अंदर physics की, chemistry की, मैथ्स की और ओवरऑल परसेंटाइल का बेस्ट स्कोर लिया गया है और इन्हीं परसेंटाइल को डाउन सॉर्ट करके, डाउन सॉर्ट मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक जमा के रैंक लिस्ट निकाली गई है। अब कई बार इसमें टाई ब्रेकर का भी प्रॉब्लम हो सकता है और हुआ भी है। उसके लिए क्या किया है एनटीए ने, इन्होंने सबसे पहले तो 7 डेसिमल प्लेसेस तक परसेंटाइल निकाली है, जो कि काफी अच्छा अटेम्प्ट है टाई ब्रेक करने का।
दूसरा जो परसेंटाइल आएगी mathematics के अंदर उसको प्रायोरिटी दी है। तो मान लीजिए अगर किसी दो, किन्हीं दो बच्चे की ओवरऑल परसेंटाइल सेम है और, और किसी पर्टिकुलर बच्चे की मैथ्स में परसेंटाइल ज़्यादा है तो मैथ्स वाले बच्चे की बेटर रैंक आएगी, फिर physics है, फिर chemistry है, और फिर जो चौथी प्रायोरिटी है, जो बच्चे की एज ज़्यादा होगी उस बच्चे को प्रायोरिटी मिली है। इस तरह से टाई ब्रेक करने की कोशिश की है। अब काफी विश्लेषकों ने यह कहा है कि यह सिस्टम बेस्ट पॉसिबल है अगर मल्टीपल सीटिंग के अंदर यह एग्जाम कंडक्ट होता है। हम लोग भी ये मानते हैं कि ये सिस्टम एक लॉजिकल सिस्टम है अगर मल्टीपल सीटिंग में हो रहा है, मगर इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है? प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम लोगों ने देखा है कि एक पर्टिकुलर सीटिंग में एग्जाम बहुत ईजी आ गया, बहुत ईजी आ गया तो बच्चों के हाई स्कोर गए, हाई स्कोर जाने की वजह से उनकी परसेंटाइल डाउन हो गई क्योंकि बाकी बच्चों के भी हाई स्कोर रहे। तो ऐसे केसेस आए हैं जहां पे एक बच्चे के 140 मार्क्स हैं और एक बच्चे के 120 मार्क्स हैं, तो 140 बच-, वाले बच्चे के का जो स्कोर है, परसेंटाइल स्कोर, वो 120 वाले से कम है और फाइनली उसकी रैंक भी कम आई है। इसके अंदर जो टॉपर्स है उसके अंदर ज्यादा कोई डिफरेंट नहीं आता है क्योंकि उन लोगों के मार्क्स बहुत ज्यादा होते हैं, मगर जो नीचे के बच्चे हैं जिनकी आप ऐसा मान लीजिए 25,000 से लेकर नीचे वाले रैंक वाले बच्चे हैं या फिर 10,000 से भी नीचे वाले रैंक वाले बच्चे हैं, उनकी रैंक्स काफी ज्यादा डिस्प्लेस हुई हैं। तो अगर ये कहा जाए कि अगर एक बच्चा सिंगल सिटिंग में एग्जाम देते, मान लीजिए कि टोटल 11.5 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया, तो 11.5 लाख बच्चे अगर जनवरी में देते और 11.5 लाख बच्चे अप्रैल में देते, उसके अंदर और इनमें से बेस्ट लिया जाता तो जो रैंक लिस्ट आती और जो अभी आई है उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस होता। ये रियलिटी है। और जैसा प्रॉब्लम, अ, 2013 से लेकर 2016 तक JEE Main के सिस्टम में होता था, जब 40% बोर्ड का वेटेज लिया जाता था, 60% JEE Main स्कोर का वेटेज लिया जाता था और कंबाइन करके परसेंटाइल स्कोर निकाले जाते थे, वही problems अब वापस से NTA को फेस करने पड़ेंगे। काफी students इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेंगे और जो कट ऑफ भी डिक्लेयर हुई है 89% कट ऑफ, अ, तकरीबन डिक्लेयर हुई है सीआरएल के लिए, मतलब जनरल कैटेगरी के लिए हम लोग बोल सकते हैं। तो ये जो कट ऑफ है ये भी relatively on the higher side गई है और ये क्वेश्चनेबल है थोड़ी सी परसेंटाइल। परसेंटाइल क्वेश्चनेबल इसलिए है क्योंकि जो 89 परसेंटाइल है इसका मतलब यह है कि 11% बच्चों का सिलेक्शन हुआ है कॉमन मेरिट लिस्ट के हिसाब से। अब जो टोटल सीट थी वो है 2,45,000, 2,45,000 वो सीट्स हैं जो जेईई एडवांस के बच्चे देंगे। इसका मतलब यह है कि और सी, और cbse ने अपनी JEE Main की गाइडलाइंस में यह भी लिखा है कि कितना प्रतिशत ज-, अ, जनरल के लिए है, कितना प्रतिशत एसटी के लिए, एससी के लिए, ओबीसी के लिए है, और फाइनल सीट्स भी लिखी है। तो जनरल के लिए तकरीबन 1,24,000 सीट्स होती हैं। अब 1,24,000 सीट्स का अगर मैं विश्लेषण करूं तो अगर 12,40,000 बच्चे होंगे जनरल तो 1,24,000 बच्चों की 90 या 90 से ऊपर परसेंटाइल आएगी, ठीक है, और 89 परसेंटाइल गई है। इसका मतलब या तो यह है कि 10 लाख के करीब जनरल बच्चे बैठे हैं, या फिर इस कैलकुलेशन में कुछ ना कुछ एरर है। तो ये जो कैलकुलेशन एरर है ये अभी तक मुझे तो समझ में नहीं आई है। अगर किसी भी बच्चे को ये समझ में आई हो या फिर किसी भी एनालिस्ट को ये समझ में आई हो तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में इस चीज को डालें कि 89 परसेंटाइल कैसे जनरल की कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि इतने ज्यादा बच्चे जनरल के बैठ ही नहीं सकते एग्जाम में और one lakh twenty four thousand seats हैं, तो केवल 11% बच्चों का सिलेक्शन थोड़ा सा क्वेश्चनेबल लगता है। So I hope JEE main authorities या फिर एनटीए इसके बारे में कुछ क्लैरिफिकेशन देंगी कि ये कितना हाई है और इस एग्जामिनेशन को थोड़ा सा और बेटर बनाने की उम्मीद है और गुंजाइश भी है। तो I hope जो अगले साल के बच्चे होंगे उनको ये सिस्टम में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को जरूर मिलेंगे। धन्यवाद।